इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। बच्चे की दवा एक नज़र मैम Myotry Pediatric Eye Drop एक दवा है जो आंखों की समस्याओं जैसे मायोपिया के इलाज के लिए दी जाती है, जहां एक बच्चा पास की वस्तुओं को स्पष्ट रूप से देख सकता है लेकिन दूर की वस्तुओं को देखने में समस्या होती है। Myotry Pediatric Eye Drop का प्रयोग केवल उस आंख में किया जाना चाहिए जो समस्याओं का सामना कर रहा है। खुराक और अवधि रोग की स्थिति के प्रकार और गंभीरता पर निर्भर करती है, तो डॉक्टर द्वारा निर्धारित खुराक, समय और तरीके से चिपके रहें। Myotry Pediatric Eye Drop का उपयोग करने से पहले और बाद में हमेशा हाथों को साबुन और गर्म पानी से अच्छी तरह धोएं। ऐसा करने से किसी भी तरह के संक्रमण के खतरे से बचने में मदद मिलेगी। दवा डालने के लिए अपने बच्चे को लेटने और दूसरी तरफ देखने के लिए कहें। सुनिश्चित करें कि दवा डालते समय आपका बच्चा स्थिर और शांत रहे। नाक से दूर निर्देशित निचली पलक में दवा की बूंदें डालें। इसके बाद अपने बच्चे को कुछ समय के लिए अपनी आंखें बंद रखने के लिए कहें ताकि दवा बाहर न गिरे और ठीक से अवशोषित हो जाए। दवा डालने के तुरंत बाद अपने बच्चे की आंखों को रगड़ने से रोकें क्योंकि इससे लालिमा या जलन हो सकती है। Myotry Pediatric Eye Drop से के दौरान आपके बच्चे को किसी भी प्रकार का कॉन्टैक्ट लेंस नहीं पहनना चाहिए क्योंकि यह दवा लेंस को नुकसान पहुंचा सकती है। अपने आप से दवा को अचानक बंद न करें, भले ही आपका बच्चा बेहतर महसूस करने लगे। निर्धारित पाठ्यक्रम पूरा होने तक दवा जारी रखें। किसी भी तरह की उलझन होने पर अपने बच्चे के डॉक्टर से सलाह लें। इस दवा के कुछ मामूली और अस्थायी दुष्प्रभाव हो सकते हैं, जैसे धुंधली दृष्टि, फोटोफोबिया, आंखों में जलन और आंखों में चुभन। कुछ खुराक के बाद ये एपिसोड कम होना शुरू हो जाना चाहिए। हालांकि अगर ये दुष्प्रभाव आपके बच्चे के लिए बने रहते हैं या परेशान करते हैं तो बिना किसी देरी के डॉक्टर को रिपोर्ट करें। एलर्जी, हृदय की समस्याओं, रक्त विकारों, जन्म दोष, वायुमार्ग की रुकावट, फेफड़े की विसंगति, जठरांत्र संबंधी समस्याओं, त्वचा विकारों, यकृत की दुर्बलता और गुर्दे की खराबी के किसी भी पिछले प्रकरण सहित अपने बच्चे के डॉक्टर को अपने बच्चे का पूरा चिकित्सा इतिहास बताएं। खुराक में बदलाव और आपके बच्चे के समग्र उपचार की योजना बनाने के लिए यह जानकारी महत्वपूर्ण है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।